नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। Dk Yadav news में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम देखेंगे pakistani media की एक और लेटेस्ट डिबेट, लेकिन उससे पहले आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। आइए देखते हैं वीडियो। जय हिंद, वंदे मातरम।
सबसे पहले तो डिफॉल्ट होने का खतरा, जब बात करते हैं बैरूनी कर्जे अदा हम ना कर पाएँ तो डिफॉल्ट हो जाएंगे। चलें मान लेते हैं इसहाक डार साहब की बात, वो जो कह रहे हैं कि जनाब वो तीन अरब डॉलर कहीं से आ जाने, कोई दोस्त
हवाले से वो ज़ाहिर है किसी से ढकी छुपी नहीं है, लेकिन फौरी तौर पर ज़ाहिर है जिन खदशात का इजहार किया जा रहा था, आपको क्या लगता है कि बॉन्ड की अदायगी तो कर दी गई है, अभी
सबको पता क्या होना है और सबको पता है कि इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हैं। आ, कोई ऑपोजिशन जो है वो स्टूपिड नहीं है, ना ही गवर्नमेंट स्टूपिड है। इस वक्त
मुल्क दे देगा, लेकिन ये जो तीन अरब डॉलर्स के कमर्शियल बैंकों से लोन लिए हुए हैं, जो रोल ओवर भी नहीं होने हैं और वो भी मैच्योरिटी के करीब आ गए हैं, वो कहां से देने हैं पाकिस्तान ने? अगर वो ना दिए पाकिस्तान ने, वो भी तो डिफॉल्ट ही है।
बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, मैं पहले आपको पूरी जिम्मेदारी जिम्मेदारी से बता दूं कि पिछले चंद हफ्तों में एक दर्जन से ज़्यादा मर्तबा मैंने कहा है कि पाकिस्तान डिफॉल्ट नहीं करेगा।
हम्म।
मैं दोबारा कह रहा हूँ, पाकिस्तान डिफॉल्ट नहीं करेगा, ना पाकिस्तान को डिफॉल्ट करने दिया जाएगा। हम जो डिफॉल्ट नहीं करेंगे उसमें हमारी पॉलिसियों का कोई कमाल नहीं है। मैं आपको यकीन दिला रहा हूँ, इस वक्त आप आईएमएफ के प्रोग्राम में हैं। आईएमएफ के प्रोग्राम के दौरान अगर कोई मुल्क डिफॉल्ट करता है तो ये तो आईएमएफ के ऊपर एक तमाशा पड़ जाएगा कि फिर आप किस मर्ज की दवाएं, उनको तो लाया इसी काम के लिए गया था। हम उनके
लेकिन एक मुल्क है दुनिया के अंदर जो आईएमएफ के प्रोग्राम में भी डिफॉल्ट कर चुका है, उसका नाम अर्जेंटीना है।
नहीं, देखिए ना, बात ये थी कि हमारा जो प्रोग्राम है स्ट्रक्चरल एडजस्टमेंट प्रोग्राम, उनकी शराइत के तहत है। दूसरी बात मैं आपको पूरी जिम्मेदारी से बता दूं, मैं आपको चंद इजाज़त दे दें, थोड़ा सा मैं बोल दूं।
प्लीज।
मैं आपसे ये अर्ज कर दूं कि नौ, नौ दिसंबर 2022 को, अभी चंद दिन पह-, एक दिन पहले उसके वजीर ख़जाना सऊदी अरब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है।
हम्म।
उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को कोट किया है ब्लूमबर्ग ने, और उन्होंने ये कहा है कि हम पाकिस्तान की हर मुमकिन मदद करेंगे। आपसे ये समझाना मैं चाह रहा हूँ, इस्तेमारी ताकतें अभी नहीं चाहती, वो ये चाहती हैं पाकिस्तान को कमज़ोर करें, पाकिस्तान की मईशत को तबाह करें, पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करें। लेकिन अफगानिस्तान के मामले में, strategic location के मामले में और taliban के मसले पर जो हमारी मदद की ज़रूरत है वो अभी अफोर्ड नहीं कर सकते।
डॉक्टर साहब, ये बड़ी डेंजरस बात है, थोड़ा सा इसको मैं खोल लूं इस बात को, और वो ये आपकी बात से यूं लग रहा है कि इस वजह से आलमी ताकतें पाकिस्तान को डिफॉल्ट नहीं होने देंगी क्योंकि हमारे जो स्ट्रेटेजिक एसेट्स हैं उनकी वजह से। तो कल को उन पर भी मामला आ सकता है कि भाईजान अब डिफॉल्ट तो आप हो गए, अब यहां पे कुछ हमारे साथ लेन देन करें, फिर उसके बाद आपको बचाते हैं।
मैं, मैं वही मैं वही ला रहा था, मैं पूरी कर लूँ बात।
ये तो, ये, फिर तो ये भी हो सकता है।
एक बात तो ये है, दूसरा आपको ये यकीन दिलाता हूँ कि अभी दिसंबर 2023 तक भी हम डिफॉल्ट नहीं करेंगे, मैं आज बता रहा हूँ आपको, हम नहीं करेंगे।
ठीक है।
लेकिन इस मुद्दत में ये जो मोहलत है, अगर इससे फायदा उठाकर पाकिस्तान की मईशत को बहाल करके खुद इन्हिसारी की तरफ नहीं लाया गया, बैरूनी कर्जों, बैरूनी इमदाद, निजकारी और रेमिटेंस पर इन्हिसार रखा गया, तो फिर आपको खौफनाक जो सूरत हाल होगी, अगर वो कोई समझे तो उसकी रूह भी कांप जाएगी। मैं आपको दोबारा कह रहा हूँ, जून 2023 नहीं, दिसंबर 2023 तक।
अच्छा मैंने एक आपसे वो पूछा था आपके आपके ख्याल में क्या प्लान है इनके पास कमर्शियल बैंकों का जो तीन सौ अरब वापस करना है वो कहाँ से वापस होना है?
देखिए, मैं आपसे एक बात पहले बता दूं, लेकिन एक और चूंकि अभी आप नहीं नहीं, मैं आपको अर्ज कर दूं ना, पहले मैं आपको बता दूं, डार साहब का एक बयान है, उसको मैं जो आपने पहला कोट किया, मैं आपको यकीन दिला रहा हूं, क्यों कह रहे हैं मुझे नहीं पता।
ये भी बाहर से कोई कोई ना कोई हमें पैसे दे देगा उसके आप ये कह रहे
मुल्क मुल्क दिवालिया नहीं हुआ करते, कि कौन समझाएगा इन लोगों को?
हम्म।
दिवालिया होती हैं वो कंपनीज जो बैंकों से कर्जा लेती हैं और बैंक कोर्ट उनको डिक्लेयर करती है। बैंक डिफॉल्ट, मुल्क डिफॉल्टर तो हो सकते हैं, लेकिन दुनिया में ऐसी कोई वो अदालत मौजूद नहीं है जो एक मुल्क को बैंकरप्ट डिक्लेयर कर दे। डिफॉल्टर आप हो सकते हैं। तो ये बैंक्रप्सी का लफ्ज क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं, मेरी समझ से बालातर है। मैं आपको फिर कह रहा हूँ, टेक्निकली स्पीकिंग मुल्क दिवालिया नहीं हुआ करते, डिफॉल्टर हुआ करते हैं।
सही है।
एक चीज बिल्कुल।
मलिक साहब इसमें मैं, मैं मलिक साहब के कमेंट लेना चाह रहा हूँ। मलिक साहब पाकिस्तान अभी भी उस कंडीशन में है कि आप अपनी कनपटी पे बंदूक रख के बैठ जाएं और क्या मैं गोली चलाने लगा और अगले आके आपकी बंदूक हाथ से निकाल लें? इतना इतना वैल्यूएबल है अभी भी पाकिस्तान आपके ख्याल में?
ये मैं डॉक्टर साहब से तो माशाल्लाह बहुत हमसे इल्म से आगे, मगर मैं समझता हूँ ये हमारे अहमी राह जाते हमने हाइपोथेसिस रखी जी कि हमारा जुग्राफिया बड़ा ज़बरदस्त है, लोकेशन बड़ी ज़बरदस्त है। जो हालत ये आपके सामने है कि इस मुल्क में इतनी अच्छी लोकेशन हो तो चालीस फ़ीसद तो पाकिस्तानी बच्चे ने ज़िंदगी में एक दफ़ा साफ़ पानी नहीं पिया, पचास फ़ीसद आपकी औरतें उन्होंने राज के एक दफ़ा खाना नहीं खाया, तो ये कैसी लोकेशन है? ये मेरी समझ से बाहर है। बल्कि मैं डॉक्टर साहब से आप पूछता हूँ, डॉक्टर साहब आप ये जो बात कर रहे हैं, मुझे मतलब मैं को आपसे इतराज़ नहीं कर रहा, मैं ये कह रहा हूँ कि हमने ये चूहा बिल्ली का खेल कब तक रखना है कि अगले तीन महीने में ये जो हमने नया ट्वेंटी ट्वेंटी मैच शुरू करता है डिफ़ॉल्ट हो गया कि नहीं होना है, होना है कि नहीं होना।
जियो स्ट्रेटेजिक
मेरा आपसे सिंपल सवाल ये है कि पंद्रह बिलियन डॉलर का आपका ट्रेड करंट अकाउंट डेफिसिट है, फोर्टी बिलियन यूएस डॉलर का आपका एनुअल ट्रेड डेफिसिट है, सेवेंटी बिलियन यूएस डॉलर तीन साल में आपने कर्जे दुनिया के उतारने हैं, सौ एक सौ दस बिलियन डॉलर are पे कर्जा है। वो कौन से दोस्त है जो इतना बड़ा भार उठाएंगे? कौन सा ऐसा जुग्राफी है, कौन सी ऐसी लोकेशन है कि हमारे सारे गुनाह जो पचहत्तर साल के हैं वो सर पे ले लेंगे? मुझे ज़रा ये समझा दें।
देखिए, पहले आप, मैं अर्ज कर दूं, आपने बड़े अहम नुकात उठाए सबने, लेकिन मैं कुछ आपको हकीकत बताना चाहता हूँ। हमारी मईशत को खौफनाक चैलेंजेस दरपेश हैं, ख़तरनाक दरपेश हैं, तमाम बातें अपनी जगह, लेकिन कुछ हकाइक मैं बताना चाह रहा हूँ जिसकी वजह से देखिए, हमारे जो एक्सपोर्ट हैं इकतीस अरब डॉलर की है तकरीबन इस वक्त, इकतीस अरब डॉलर की हमारी रेमिटेंसेज हैं, तो ये हो गई आपकी बासठ अरब डॉलर।
जी जी सर प्लीज़ बताइए।
हमारे जिन बैरून कर्जों की बात कर रहे हैं, मैं आपको बता दूं उसका एक हिस्सा लंबी मुद्दत के लिए रीशेड्यूल हो चुका है। चीन चीन जो मजबूर है क्योंकि सीपेक को अगर खुदा न खास्ता पाकिस्तान मुश्किलात में आया, जिसकी हम बात कर रहे हैं, मैं डिफॉल्ट का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं कर रहा, तो सारी दुनिया आईएमएफ वर्ल्ड बैंक कहेगी ये सीपेक की वजह से है, इसको रीबैक इसको रोल बैक करा दो। तो वो एफोर्ड श्रीलंका में सारी बदनामी जो है वो चीन के ऊपर आई है। चीन एफोर्ड नहीं कर सकता कि पाकिस्तान को इतनी मुश्किलात हो, तो तेईस अरब डॉलर जो उनके हैं हमारे पास पड़े हुए हैं, कुछ रीशेड्यूल कर दिए, कुछ वो करेंगे। मैं आपको दोबारा बता दूं, पेरिस क्लब ऑलरेडी कर चुका है।
भी डिफॉल्ट के खतरात मौजूद हैं और फौरी तौर पर इस सारी सूरत हाल से निकलने के लिए पाकिस्तान को क्या करने की ज़रूरत है सर?
जी देखिए, जो हमने इकदाम लेने हैं इस बहरान से निकलने के, वो ज़रा आराम से उसको डिस्कस करते हैं। पहले तो इस बात पर गौर करें कि भाई क्या हमारा डिफ़ॉल्ट होने वाला है या हो चुका है।
ठीक है। हम्म।
डिफ़ॉल्ट हमारा हो चुका है। देखिए हमारे जो वाजिबात होती है ना फॉरेन एक्सचेंज में, वो सिर्फ बाहर बाहर के क्रेडिटर्स को नहीं होती, जो बाहर के लोगों ने पाकिस्तान में यहाँ पर इन्वेस्टमेंट की है।
अच्छा। हम्म।
हर रोज़ हम चीखते हैं कि भाई फॉरेन इन्वेस्टमेंट को ले आओ पाकिस्तान में, जो ला चुके हैं तो उनके साथ ये मुआहदा होता है कि वो अपने प्रॉफिट्स, अपनी डिविडेंड्स, अपनी इंटरेस्ट पेमेंट्स वो मुल्क से बाहर फॉरेन एक्सचेंज में ले जा सकते हैं।
हम्म।
पाकिस्तान स्टेट बैंक ने उन सब के ऊपर मुकम्मल पाबंदी डाल दी है, वो नहीं हो रही। तो you have already defaulted on foreign investment की जो पेमेंट्स है, नंबर एक।
हम इसको डॉक्टर साहब टेक्निकल डिफॉल्ट कहेंगे या वर्चुअली हो गया आपके ख्याल में?
ये नहीं हो तो ये डिफॉल्ट नहीं तो और क्या डिफॉल्ट यही होता है कि आप अपने वाजिबात को देखें ना, जो सिर्फ जो कमर्शियल लोन था ये उसकी डिफॉल्ट को डिफॉल्ट नहीं कहते,
ठीक है, you are unable to pay your या वक्त पे नहीं पे कर सकते।
हम्म।
आप इसको भी डिफॉल्ट। दूसरा, यहाँ पर जो फॉरेन एयरलाइंस आती हैं वो जनाब जब यहाँ टिकट्स बेचती है पाकिस्तानी रुपीज़ में, वो इस ख्याल से कि भाई उसका जो मुनाफा होगा वो अपने डॉलर में ले जा सके, वो नहीं ले जा सकती, वो भी बंद है।
हम्म।
अभी प्राइम मिनिस्टर साहब जब गए थे टर्की, वहाँ पर टर्किश एयरलाइन ने ये पॉइंट भी उठाया था उनकी मीटिंग विद दी फॉरेन जो वहाँ पर इन्वेस्टर्स थे।
हम्म।
देखिए बात सुने तो, और सबसे बड़ी डिफ़ॉल्ट जो उन्होंने की है वो पाकिस्तान की मईशत के साथ, अवाम के साथ, अवाम की ज़रूरियात के लिए जो कारखानों की ज़रूरत होती है कि वो काम करें और कारोबार चले, उन तमाम की आपने पहले तो
हम्म।
ख़जाना ने बयान उलट दे दिया। उनका ये कहना है कि मईशत बेहतर समत में जा रही है, ये ढिंडोरा पीट रही है अपोजिशन, अपोजिशन पाकिस्तान को दिवालिया करना चाहती है, ये बातों से दिवालिया कर देंगे। <laughs> दो दिन पहले बयान कुछ और था, सदर से जाके मुलाकात में बातें कुछ और हैं।
अरे भाईजान इसलिए वो बयान दिया है कि खिंचाई हुई ना, खिंचाई के बाद उन्होंने कहा की किया जाए, फिर उन्होंने कहा चलो बयान चेंज कर लेते हैं।
इनको पता है कि जो भी पावर में आएगा वो मार खाएगा। किसी के पास ऐसी गिद्दड़ सिंगी नहीं है, क्योंकि बात आपने करनी है बेसिकली इकोनॉमी की। आपकी इकोनॉमी बिल्कुल it is going down the road, ठीक है ना। आपका इतना एक्सपोर्ट का इस वक्त प्रॉब्लम है, ये मैं बात कर रहा हूँ क्योंकि दोनों को पता है कि आपका ये जो मैसिव लॉस ऑफ एक्सपोर्ट्स है दैट इज़ ट्रिमेंडस।
इंक्रीज्ड अनएम्प्लॉयमेंट आपके पाकिस्तान में दोनों की, ये नहीं कि गवर्नमेंट की है, ऑपोजिशन के भी लोग हैं, दोनों के सारे हैं। रिफंड्स आपको साठ परसेंट पे अभी तक मिले हुए हैं।
नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। दोस्तों, पाकिस्तानियों को अभी भी उम्मीद है कि दुनिया हमें डिफॉल्ट नहीं होने देगी, क्योंकि पाकिस्तानियों को लगता है कि पाकिस्तान की strategic location ऐसी है कि दुनिया को पाकिस्तान की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि तालिबान को हैंडल करने के लिए पाकिस्तान की ज़रूरत पड़ेगी। इसीलिए पाकिस्तान सोचते हैं कि हमें दुनिया डिफॉल्ट नहीं होने देगी और हमें पैसे देगी। पाकिस्तान अभी भी वही सपने देख रहा है कि अफगान जिहाद के नाम पर जिस तरह से पाकिस्तानियों ने डॉलर बनाए थे और बाहर प्रॉपर्टी बना ली, पाकिस्तानियों को वही उम्मीद आज भी दिख रही है कि कहीं से भी हमें दुनिया को हमारी इतनी ज़रूरत पड़ेगी कि हमारे पास काफ़ी ज़्यादा डॉलर आएंगे। दूसरी तरफ पाकिस्तानियों का कहना है कि china हमें बचा लेगा, कि china को हमारी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है सी पैक के लिए। china ने श्रीलंका को तो नहीं बचाया, लेकिन हमें ज़रूर बचाएगा, क्योंकि china के सी पैक के वजह से यदि पाकिस्तान डिफॉल्ट होता है तो दुनिया सी china के ऊपर काफ़ी ज़्यादा दबाव होगा। इसीलिए china किसी भी कीमत पर पाकिस्तान को डिफॉल्ट नहीं होने देगा और पाकिस्तान को इस तगड़े क्राइसिस से ज़रूर निकाल लेगा। लेकिन कुछ लोगों का कहना है कि पाकिस्तान डिफॉल्ट कर चुका है। आपकी क्या राय है, कमेंट में ज़रूर शेयर करें। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।